Hello friends, welcome to my YouTube channel Mppsc Online Classes. This is the lecture sixth, जिसमें हम बात करने वाले हैं peninsular river system of India की। जो हमारी सीरीज चल रही है River System of India, उसकी बाकी वीडियोस को भी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाके। Peninsular River System की हम बात करते हैं। दो चीज़ में हमने क्लासीफाई किया था हमारे रिवर सिस्टम को। First one is the Himalayan river system and other was the peninsular river system. अभी हम Peninsular River System के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इनको हम थोड़े कंपैरेटिव वे में पढ़ेंगे। हमारा जो Peninsular River System है वो हमारे हिमालयन रिवर सिस्टम से ओल्डर है। क्यों? क्योंकि हिमालयस का फॉर्मेशन जो हुआ है वो टर्शरी पीरियड में हुआ है, अप्रॉक्स 50 मिलियन ईयर्स अगो, ठीक है। और जो हमारा पेनिनसुलर एरिया है, ठीक है, वो तो हमारे, आ, मतलब उसमें जितनी भी रिवर्स हैं वो सारी फॉर्म्ड कैसे हुई हैं कि हमारे पेनिनसुला के अंदर ही जितनी भी छोटी मोटी जो प्लेट्यूज हैं, छोटी मोटी पीक्स हैं, फॉर एग्जांपल अमरकंटक, वहीं से स्टार्ट हुई हैं, ठीक है। जैसे नर्मदा और सोन वैली की बात करें जो कि पेनिनसुलर रिवर्स हैं, ये बहुत पहले ही फॉर्म हो चुकी थी, ठीक है। और हिमालयस बाद में फॉर्म हुए तो हिमालयस की जो रिवर्स थी वो भी बाद में फॉर्म हुई कंपेरेटिवली। इसलिए हम बोल सकते हैं कि peninsular rivers are older than the Himalayan rivers, ठीक है। These are non perennial rivers. Why non perennial? Because इनके पास ऐसा कोई सोर्स नहीं है जिनसे कि थ्रू आउट द ईयर ये वाटर सप्लाई कर सके, ठीक है। इनका जो वाटर का मेजरली सोर्स होता है ये डिपेंडेंट रहते हैं रेनफॉल पे, ठीक है। मेजरली जो रिवर्स हैं पेनिनसुलर एरिया की वो रेनफॉल पे डिपेंडेंट रहती है, और हम ऐसे कोई भी ग्लेशियर्स नहीं देखते हैं इन एरियाज में, पेनिनसुलर इंडिया वाले एरियाज में, इसलिए ये नॉन पेरेनियल होती हैं। एज हमने बात करी ये ओल्डर है तो ये मैच्योर स्टेज पर अपने पहुंच चुकी हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा ब्रॉड है और बहुत ज़्यादा इनकी वैली जो है शैलो टाइप की है, ठीक है। फिर हम एक बात करते हैं, ये जो स्लोप की बात है, ये स्लोप के बारे में बात करें तो ये स्लोप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? हमारा स्लोप कैसा है, ये अगर हमारा इंडिया है, रफली अगर हम डायग्राम देखें इंडिया का, तो इस तरीके से हमारा कुछ इंडिया है। तो इस इंडिया में हमारा स्लोप जो है वो आ जाता है इस तरीके का, north west to south east, ठीक है। तो हमने मेजरली जो भी हम रिवर्स देखते हैं, ठीक है, अगर हम मेजरली बहुत सारी जो हमारी रिवर्स हैं उनकी अगर हम बात करें, जैसे कि ये जो हमारी रिवर्स हो जाती हैं ईस्ट फ्लोइंग रिवर की मेजरली बात करते हैं अगर हम, ठीक है, तो ईस्ट फ्लोइंग रिवर में अगर हम बात करें, जैसे हमारी गोदावरी, कृष्णा, ठीक है, कावेरी हो गई, महानदी हो गई, ये सारी ईस्ट साइड इसलिए ही फ्लो करती है बिकॉज हमारे इंडिया का स्लोप ज़्यादा किस साइड है, ईस्ट साइड है, ठीक है। ये बात हमने यहाँ पर कर ली। अब हम बात करते हैं दो टाइप की हमारी रिवर्स मिलेंगे हमें पेनिनसुलर एरिया में। तो ये है हमारा कुछ पेनिनसुलर एरिया, ठीक है। कुछ हमें मिलेंगी वेस्ट फ्लोइंग, कुछ मिलेंगे हमें ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स, ठीक है। तो पहले हम वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स की बात कर लेते हैं थोड़ी सी, फिर उसके बाद इस पे आते हैं। ये कुछ हमारी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है जिनके बारे में हमें बात करनी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नर्मदा, तापी और माही की। ये तीनों रिवर का ओरिजिनेशन पॉइंट है एमपी से, ठीक है। नर्मदा के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी, ठीक है। एमपी से गुजरात से होते हुए ये ड्रेन करती है अरेबियन सी में। तापी रिवर की बात करेंगे जो कि एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात से फ्लो होके ड्रेन करती है अरेबियन सी में। माही भी, साबरमती भी और लूनी भी, मतलब कि ये जो पांचों रिवर है ये सारी अरेबियन सी में ड्रेन करती हैं और एक ही जगह से करती हैं, गल्फ ऑफ खंबात से। For sorry, the Luni is an exception. Exception means that Luni inland drainage create करती है। जब हम लूनी को हमारे लेक्चर्स में पढ़ेंगे तब हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं हमारी साबरमती। तो साबरमती हमारी राजस्थान से ओरिजिनेट होती है, लूनी भी हमारी राजस्थान से ओरिजिनेट होती है और दोनों रिवर गुजरात में फिर फ्लो करती हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो हमारी रिवर आ जाती है वो आ जाती है हमारी मंदावी और जुआरी। ये हमारी गोवा की रिवर्स है, इनका हमें सिंपली नाम याद रखना है, ठीक है। शरावती, नेत्रावती और कलीनाड़ी, ये तीनों रिवर आ जाती है हमारी कहाँ पर, कर्नाटका वाले एरिया में, ठीक है। फिर हम एक बार बात, बात करते हैं कि जो शरावती रिवर है, जो हमारा गो जोग करके जो वाटरफॉल या गारसोपा वाटरफॉल है, वो हमारी शरावती रिवर पर ही सिचुएटेड है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें इसके आगे तो हमारी जो बाकी रिवर्स बचती है कलीनाड़ी के बाद, पेरियार एंड पंबा। पेरियार एंड पंबा हमारी कहाँ पर आती है, ये आती है हमारी केरला में आती है, ठीक है। तो ये सारी हमारी रिवर्स है और इनमें से जो हमारी कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स है, ठीक है, वेस्ट फ्लोइंग जो इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, उनको हमारे आगे वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा हम ईस्ट फ्लोइंग रिवर के बारे में भी हम थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले लेते हैं। ईस्ट फ्लोइंग रिवर की बात करें तो सुबर्ण रेखा, ब्राह्मणी, ठीक है, ये सारी रिवर्स के बारे में हम पढ़ेंगे। महानदी के बारे में पढ़ेंगे। ऋषिकुल्या एक रिवर है जो कि उड़ीसा की है, उड़ीसा में ही एंटायरली फ्लो करती है, ठीक है। गोदावरी, कृष्णा के बारे में पढ़ेंगे। दोनों मिलकर लगभग 120 किलोमीटर लंबा डेल्टा क्रिएट करती हैं, ठीक है, in the Bay of Bengal. फिर उसके बाद फर्दर बात करते हैं हम किसकी, फर्दर आ जाती है हमारी कुछ और रिवर्स जिसके बारे में बात करते हैं, जैसे कि हमारी पेनेर, पलार एंड पोनैयार। तीनों एक ही जगह कर्नाटका से ओरिजिनेट करती हैं और तीनों रिवर फ्लो कर जाती है हमारे बे ऑफ बंगाल में और वहीं से ड्रेन कर जाती हैं, ठीक है। कावेरी के बारे में हम अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। और वैगई करके एक रिवर है जो कि हमारे तमिलनाडु में फ्लो करती है, ठीक है। तो ये कुछ रिवर्स थी जिनका हमने ओवरव्यू बस लिया है, आगे चल के हम एक एक रिवर्स को डील करते हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम अभी नर्मदा रिवर को कवर करेंगे। नर्मदा रिवर की बात करते हैं तो नर्मदा हमारे एमपी के पर्सपेक्टिव से, Mppsc के एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है। नर्मदा क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो पहली चीज़ ये बहुत ज़्यादा एंशिएंट रिवर भी मानी जाती है और ये लाइफ लाइन ऑफ मध्य प्रदेश है। ये एक ऐसी रिवर है जो कि पेरेनियल रिवर है, इस रिवर में साल भर पानी रहता है, ठीक है। इसका नाम तो नर्मदा है, इसका एक ओल्डर नेम है या जो लोकली लोग कहते हैं उसको कहते हैं माँ रेवा या रेवा नदी के नाम से जानी जाती है, ठीक है। नर्मदा नदी कुछ इस तरीके से फ्लो करती है, ठीक है, एमपी और गुजरात में, ठीक है, एमपी और गुजरात में ये फ्लो करती हैं, ठीक है। इनके स्टार्टिंग पॉइंट की बात करें तो नर्मदा नदी स्टार्ट होती है हमारी अमरकंटक प्लेट्यू से। ये कहाँ पर प्रेजेंट है? मैकाल रेंज में प्रेजेंट है। अमरकंटक प्लेट्यू आ जाता है हमारा अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट में आ जाता है, ठीक है, एमपी की। फिर बात करते हैं इस रिवर की टोटल लेंथ है 312 किलोमीटर, अप्रॉक्स 1050 किलोमीटर ये हमारी एमपी में फ्लो करती है। जाके ये ड्रेन करती है गल्फ ऑफ खंबाट में, कहाँ पे? भारूच करके जो हमारी गुजरात की सिटी है उसके थ्रू ये जाके ड्रेन करती है, ठीक है। फिर कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ की बात कर लेते हैं जो कि हमारी इस रिवर पे आती है। इंपॉर्टेंट सिटी की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ से अगर हम स्टार्ट करें तो यहाँ पे जबलपुर, नरसिंहपुर, होशंगाबाद, हरदा, फिर आ जाता है यहाँ पर महेश्वर आता है, महेश्वर हमारा खरगोन में आ जाता है, ठीक है, और आ जाता है ओमकारेश्वर, ठीक है। तो ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जगह है जहाँ पर हमारे नर्मदा नदी के घाट बहुत अच्छी तरीके से विजिबल होते हैं। तो ये कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं जो कि नर्मदा नदी के बैंक्स पर सिचुएटेड हैं। आगे हम बात करते हैं नर्मदा नदी की, तो इसमें कुछ डैम्स भी सिचुएटेड हैं, ठीक है। तो बरगी डैम है एक जो हमारा, इसके चैनल के थ्रू देखते हैं हम इसके डैम्स को भी। बरगी डैम हमारा स्टार्टिंग में आ जाता है कहाँ पर? ये आ जाता है हमारा जबलपुर में, ठीक है। फिर तवा डैम आ जाता है हमारा होशंगाबाद में, ठीक है। फिर उसके बाद इंदिरा सागर डैम आ जाता है हमारा खंडवा वाले एरिया में, ठीक है, खंडवा वाले एरिया में हमारा आ जाता है इंदिरा सागर डैम। फिर उसके बाद महेश्वर डैम महेश्वर वाले एरिया में आ जाता है, ठीक है। मान डैम इसकी एक ट्रिब्यूटरी रिवर है हमारी नर्मदा रिवर की, उसमें सिचुएटेड है। जोबट डैम हमारा आ जाता है अलीराजपुर में, ठीक है, क्योंकि हमारी ट्राइबल स्टेट है, ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है। फिर सरदार सरोवर डैम आ जाता है, ये आ जाता है हमारा डैम गुजरात में, ठीक है, नर्मदा रिवर पे। तो ये कुछ डैम्स थे हमारी नर्मदा रिवर पर। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारी नर्मदा रिवर की ट्रिब्यूटरीज के बारे में। तो ट्रिब्यूटरीज के सिंपली हमें नाम याद रखने हैं। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो शेर, शक्कर, तवा एंड गंजल। और फिर अगर हम राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करते हैं तो यहाँ पर चोराल दो दो बार आ चुका है हमारा, ठीक है, तो इसको हम इस तरीके से भी याद कर सकते हैं, ठीक है। C for Choral, O for Orsang, ठीक है, सॉरी, इसको हम इस तरीके से याद कर सकते हैं कि C for Choral, O for Orsang, H for Hirni, H for Hathni, ठीक है। और उसके बाद आगे हमारी कौन सी आ जाती है, कोलार, एंड एक आ जाती है हमारी कौन सी, मान, ठीक है। तो ये चोराल तो है नहीं, दो बार लिख गया था, चोराल, कोलार, उरसांग, हिरनी, हथनी एंड मान, कोक, हकम, इस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी कुछ ट्रिब्यूटरीज। नर्मदा नदी उसके वाटरफॉल्स की तरह के कारण जाना जाता है, ठीक है। तो वाटरफॉल्स हम उसके कुछ उसके वाटरफॉल्स को डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो नर्मदा नदी के वाटरफॉल्स अगर हम यहाँ देख लेते हैं तो एक धुआंधार करके इधर पे वाटरफॉल है, ये कहाँ पर आ जाता है, भेड़ा घाट में आ जाता है ये वाटरफॉल धुआंधार, ठीक है। और ये धुआंधार को हम इसलिए अब इम्पोर्टेंस देना पड़ेगा हमें क्योंकि ये जो भेड़ा घाट है इसको UNESCO world heritage site of 2021 declare कर दिया गया है। तो ये धुआंधार जो कि आ जाता है हमारी नर्मदा रिवर पे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, और नर्मदा नदी के ऊपर है तो इसलिए ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम आने वाले नेक्स्ट लेक्चर्स में हमारी जो नेक्स्ट रिवर है उनको कवर करेंगे, जो कि हमारी आ जाती है कौन सी, तापी एंड माही को कवर करेंगे आगे चल के, ठीक है। अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। अगर वीडियो लाइक हो, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.